नमस्कार, मैं हूं राजेश सिन्हा। दोस्तों, आज हम बात करेंगे भारत की। हम बात करेंगे कि भारत ने आखिर कैसे ये तैयारी कर ली है कि आने वाले कुछ ही वक्त में हम दुनिया के बड़े-बड़े देशों को इलेक्ट्रॉनिक्स की दुनिया में कड़ी टक्कर देने वाले हैं। आईटी इंडस्ट्री में भारत ने पहले ही से ऊंचे-ऊंचे झंडे गाड़ रखे हैं। पूरा का पूरा आईटी इंडस्ट्री भारत के लोग रूल करते हैं दुनिया भर में, और ऐसे ही होगा अब इलेक्ट्रॉनिक्स चिप्स की दुनिया में। भारत ने अब ये तैयारी कर ली है कि हम यहाँ भारत में ही सेमीकंडक्टर के फैक्ट्रीज लगाएंगे, हम सेमीकंडक्टर्स के चिप्स बनाएंगे और कुछ ही वक्त के बाद जो बड़े देश इस फील्ड में जो रूल करते हैं आजकल सेमीकंडक्टर बाजार को, उन्हें कड़ी चुनौती देंगे। और इसीलिए मैंने यहाँ पीछे लिख रखा है, दुनिया को कड़ी टक्कर भारत देगा। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं, ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक चिप्स बनाए जाते हैं सेमीकंडक्टर फैक्ट्रीज में, और भारत में भी ऐसे ही भारत सरकार ने अब ये तैयारी कर ली है इलेक्ट्रॉनिक चिप्स की, सेमीकंडक्टर चिप्स की फैक्ट्रीज लगाने का। तो आइए अब देखते हैं, समझते हैं इसकी डिटेल्स क्या है। आखिर भारत में आने वाले वक्त में ऐसा क्या होने वाला है जिसकी वजह से दुनिया को हम टक्कर दे पाएंगे। सबसे पहले आपको मैं दिखाता हूं कि इसके बारे में अखबारों में क्या छपा है, जानकारी क्या है। तो ये इकोनॉमिक टाइम्स की रिपोर्ट है, इसका हेडलाइन ये बता रहा है, PM Modi lays foundation stone of India first commercial semiconductor fabrication facility. मतलब यहां पर जानकारी ये दी जा रही है कि प्रधानमंत्री मोदी ने भारत की पहली सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन फैक्ट्री का शिलान्यास किया। आगे ये जानकारी है, PM Modi laid the foundation stone of the chip fabrication unit of Tata Power Chip Semiconductor Manufacturing Corp at Dholera on March तेरह। मतलब मार्च तेरह को धोलेरा में प्रधानमंत्री मोदी ने टाटा कंपनी की सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी का शिलान्यास किया। He also inaugurated the CG Power Renesas outsourced assembly and test facility at Sanand, Gujarat and the Tata OSAT unit at Morigaon, Assam. All the three units were inaugurated virtually. मतलब यहां पर जानकारी ये दी जा रही है कि प्रधानमंत्री मोदी ने वर्चुअली तीन सेमीकंडक्टर फैसिलिटी का फाउंडेशन स्टोन रखा, दो गुजरात में, एक धोलेरा में है और एक सानंद में है और तीसरा आसाम के मोरीगांव में है। मतलब ये तीन ऐसे फैक्ट्रीज बनने वाली है जहां पर सेमीकंडक्टर चिप्स बनाए जाएंगे और भारत की जरूरतों को पूरा किया जाएगा। ये जो तीनों जो आप जो देख रहे हैं फैसिलिटी का, ये जो उद्घाटन हुआ था फाउंडेशन स्टोन डाला गया था वो वर्चुअली हुआ था और यही वो तस्वीर है। Dholera will be India first commercial semiconductor fabrication facility. Dholera पहली फैक्ट्री होगी जहां से बनकर निकल कर आएगा भारत का पहला अपना कमर्शियल सेमीकंडक्टर चिप। इसके बारे में जो और जो जानकारी है ये बिजनेस स्टैंडर्ड अखबार की रिपोर्ट है और इसको मैं एक्सप्लेन करता हूं। Dholera semiconductor plant to roll out first chip by end of 2027। ये अश्विनी वैष्णव है, ये भारत सरकार के railways, communication, electronics and information technology minister है। इनके हवाले से बिजनेस स्टैंडर्ड ये खबर दे रहा है, ये बता रहा है कि भारत की पहली सेमीकंडक्टर चिप, हमारी खुद की बनाई पहली सेमीकंडक्टर चिप्स बाहर आएगी फैक्ट्री से 2026 में। धोलेरा के फैसिलिटी से हमारी पहली चिप बनकर आएगी 2026 में। आगे इसमें यह जानकारी दिया गया है, the first made in India chip will roll out from the Tata Electronics plant at Dholera in Gujarat towards the end of 26, said Union Minister for Railways, Communication, Electronics and Information Technology Ashwini Vaishnaw at the groundbreaking ceremony of Tata Electronics and CG Power's chip plant. India will be among the top 5 chip ecosystems in the world by 2029. ये बहुत खास है। भारत सरकार के IT, information technology and electronics मंत्री अश्विनी वैष्णव ये कह रहे हैं कि अभी यानी कि 13 मार्च को भारत में 3 सेमीकंडक्टर फैक्ट्रीज का फाउंडेशन स्टोन डाला गया और मंत्री जी ने ये उम्मीद जताई है कि 2029 तक भारत दुनिया के टॉप 5 सेमीकंडक्टर बनाने वाली कंपनीज में एक होगा। यही मैं पहले की स्लाइड में आपको कह रहा था कि भारत ने ऐसी तैयारी कर ली है कि आने वाले वक्त में अब वो दुनिया के बड़े-बड़े देशों को जो सेमीकंडक्टर बनाते हैं, इलेक्ट्रॉनिक चिप्स बनाते हैं, उनको कड़ी टक्कर देने वाला है। और यही अश्विनी वैष्णव कह रहे हैं कि 2029 आते आते भारत टॉप फाइव, टॉप फाइव के देशों में होगा जो सेमीकंडक्टर के चिप्स बनाएंगे। टाटा सेमीकंडक्टर एसेंबली एंड टेस्ट प्राइवेट लिमिटेड असम के मोरीगांव में और टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट ताइवान की पावरचिप सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग कॉर्प के साथ मिलकर गुजरात में एक प्लांट लगाएगी। यहां पर यह सब आपको नहीं पढ़ा जा रहा होगा, इसलिए मैंने यहां लिख दिया है, आप इसे पढ़ सकते हैं। जबकि सीजी पावर जापान की रेनेसस इलेक्ट्रॉनिक और, और थाईलैंड की स्टार्स माइक्रो इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ मिलकर गुजरात में एक सेमीकंडक्टर प्लांट लगाएगी। तो ये जो पूरा इंफॉर्मेशन है, इसके कहने का ये मतलब है, यहाँ पर ये जानकारी निकल कर आ रही है कि भारत ने अब ये कमर कस लिया है कि आने वाले वक्त में सेमीकंडक्टर की दुनिया में वो झंडे गाड़ेगा। अभी होता यह है कि जो अभी सेमीकंडक्टर जो मार्केट है दुनिया भर में, उसमें ताइवान, अमेरिका, चाइना और साउथ कोरिया जैसे देशों का दबदबा है, लेकिन भारत ने भी अब वहां पर एंट्री कर ली है और आने वाले वक्त में हम अपनी जरूरत को तो पूरा करेंगे ही, साथ ही साथ हम दुनिया को भी electronic chips, semiconductor chips export करेंगे। The three projects had received cabinet nod on February 29 this year. मतलब हुआ कि भारत सरकार के कैबिनेट ने, भारत मोदी कैबिनेट ने इस जो ये जो तीन जो फैसिलिटीज का फाउंडेशन स्टोन रखा गया है, उसका जो क्लियरेंस था वो 29 फरवरी को इस साल दिया गया था। Combined the three projects are worth rupees 1.25 lakh crore. ये जो तीनों जो फैसिलिटी बनने वाली है उसका जो टोटल जो वहां पर प्रोजेक्ट्स का जो वर्थ है वो 1.25 लाख करोड़ है। The proposed investment for Tata PSMC chip foundry is 91,000 crore. मतलब हुआ कि जो टाटा पीएसएमसी चिप कंपनी जो लगेगी उसका जो इन्वेस्टमेंट वहां पर होने वाला है वो 91,000 करोड़ का होगा। Tata OSAT facility at 27,000 crore. Tata का OSAT जो फैसिलिटी है उसमें 27,000 करोड़ का इन्वेस्टमेंट आने वाला है। एंड सीजी पावर रेनेसस 7,600 करोड़। तीसरी जो कंपनी लगने वाली है जो, अ, सीजी पावर रेनेसस के नाम से, उसमें 7,600 करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट होने वाला है। सरकार का अनुमान है कि इन तीन सेमीकंडक्टर यूनिट्स में कुल एक लाख एक दशमलव छब्बीस लाख करोड़ रुपए का निवेश आएगा। यह आपको नहीं पढ़ा जा रहा होगा, इसलिए मैं यहां पर एक बार इसको रिपीट कर रहा हूं। टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स प्राइवेट लिमिटेड गुजरात के धोलेरा में प्लांट पर करीब 91,000 करोड़ रुपए, टाटा सेमीकंडक्टर एसेंबली एंड टेस्ट प्राइवेट लिमिटेड असम में 27,000 करोड़ रुपए, जबकि सीजी पावर गुजरात के सानंद वाले प्लांट में 7,600 करोड़ रुपए का निवेश होगा। तो इसका सीधा मतलब निकलता है कि इतना बड़ा निवेश अगर भारत में होने वाला है, तीन तीन फैक्ट्रीज, तीन तीन फैसिलिटीज बनने वाली है, तो होगा क्या, आपको जॉब्स मिले, भारत तरक्की करेगा, दुनिया में आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। तो ये एक ऐसा फील्ड रह गया था जिसमें भारत ने अभी तक कुछ ऐसा नहीं किया था जिससे पूरी दुनिया लोहा मान सके, और इसीलिए भारत सरकार ने अब ये डिसाइड कर लिया है कि सेमीकंडक्टर की दुनिया में वो कदम रखेगी और आने वाले वक्त में टॉप 5 जो नेशंस हैं, दुनिया के जो देश हैं जो रूल करते हैं सेमीकंडक्टर बाजार को, उनमें से एक बनेगा। अब सवाल ये उठता है कि आपके ये लग रहा होगा कि आखिर ये सेमीकंडक्टर चिप होता क्या है, मैं ये सब क्यों बता रहा हूं, भारत सरकार ये सब क्यों कर रही है, आपकी जिंदगी में एक सेमीकंडक्टर चिप का महत्व क्या है। तो आइए मैं उसको एक्सप्लेन करता हूं। What is a semiconductor chip?
A semiconductor substance lies between the conductor and the insulator. मतलब होता है कि आप उसको अगर सीधे शब्दों में समझें तो जब बिजली का जब करंट दौड़ता है तो उसमें दो डिवीजन्स होते हैं। एक जिसमें कि बिजली का करंट पास कर जाता है, जिसे हम कंडक्टर कहते हैं, यानी कि बिजली उसमें गुजर जाती है, और दूसरा होता है इंसुलेटर जिससे नहीं गुजरती है। तो सेमीकंडक्टर जो सब्सटेंस होता है ये इन दोनों के बीच का है। दूसरे शब्दों में कहें तो ये इलेक्ट्रिसिटी मूवमेंट को कंट्रोल कर सकता है। It controls and manages the flow of electric current in electronic equipment and devices. मतलब ये निकलता है यहां पर कि जितने भी इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट और डिवाइसेस होता है, जैसे कि आपका स्मार्टफोन, आपका लैपटॉप, आपके घर में टीवी सेट, एलईडी, जहां भी इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लो होता है उस फ्लो को जो कंट्रोल करता है उस सब्सटेंस को सेमीकंडक्टर कहते हैं। As a result, it is a popular component of electronic chips made for computing components and a variety of electronic devices, including solid state storage. मतलब एकदम साफ है कि आपके पास जितने भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस होते हैं, आपके घर में चारों तरफ होते हैं, आपके हाथ में मोबाइल सेट होता है स्मार्टफोन का, या इलेक्ट्रॉनिक वॉच होता है, स्मार्ट वॉच होता है, तो इनमें जो फ्लो होता है एनर्जी का, जो इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लो होता है जिसकी कारण वो चलते हैं, तो उसका जो मैनेजमेंट करता है, फ्लो को कंट्रोल करता है जो फ्लो को, वो सेमीकंडक्टर सब्सटेंस करता है। और ये सारा होता है एक चिप के सहारे, और इसीलिए इस चिप की फैक्ट्री लगाई जा रही है, सेमीकंडक्टर चिप्स की फैक्ट्री भारत में लगाई जा रही है, ताकि हमें अब बाहर से ना मंगवाना पड़े, बल्कि हम आने वाले वक्त में इस इंडस्ट्री को रूल कर पाए। अब आपको मैं दिखाता हूं कि अब ये जो सेमीकंडक्टर जो बाजार है दुनिया का, उसके बड़े प्लेयर्स कौन है, कौन से ऐसे देश है जो इसे रूल करते हैं, नंबर वन कौन है, नंबर टू कौन है। तो ये इसके लिए एक चार्ट है, ये मैं इसे आपको एक्सप्लेन करूंगा। ये विकिपीडिया पर था तो मैं इसे पढ़ता हूं पहले। Manufacturers headquartered in the following places are the sales leader in the pure play foundry, IDM, fabless manufacturing, OSAT sectors of the industry. मतलब सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री में जो दुनिया भर के जो देश हैं, सबसे बड़े देश हैं, जो सबसे ज्यादा सेल करते हैं, बेचते हैं, दुनिया को एक्सपोर्ट करते हैं सेमीकंडक्टर चिप्स, वो हैं कौन? तो यहां पे चार पांच उसके डिवीजन। तो पहला है फाउंड्री, यानी कि जो सेमीकंडक्टर का जो फैब्रिकेशन होता है उसमें कौन रूल करता है पूरी दुनिया को, तो वो है ताइवान। ताइवान नंबर वन है जो सेमीकंडक्टर फैक्ट्री में जो फाउंड्री है, फाउंड्री की दुनिया में नंबर वन है, फैब्रिकेशन की दुनिया में नंबर वन है ताइवान। नंबर टू है यूनाइटेड स्टेट्स, यूएस।
चाइना नंबर तीन है, साउथ कोरिया नंबर चार है, इजराइल पांच है। अब नंबर आता है आईडीएम। आईडीएम का मतलब होता है इंटीग्रेटेड डिवाइस मैन्युफैक्चरिंग, मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग होता है उसका जो पार्ट है उसमें कौन दुनिया में रूल करता है, तो यूएस, अमेरिका नंबर वन है, साउथ कोरिया नंबर टू है, जापान तीन है, यूरोपियन यूनियन चार है, ताइवान पांच है। अब आता है फैबलेस। फैबलेस मैन्युफैक्चरिंग के स्टेज में कौन से देश हैं जो दुनिया को रूल करते हैं, तो वो है यूनाइटेड स्टेट्स नंबर वन है, ताइवान दूसरा है, चाइना, यूरोपियन यूनियन और जापान है। इसके बाद चौथा स्टेज है वो है OSAT, यानी कि outsourced semiconductor assembly and testing. मतलब जब ये बन जाता है तो उसकी असेंबली होती है, उसकी टेस्टिंग होती है, सारे स्टेजेस क्रॉस कर देने के बाद तो उस स्टेज में दुनिया को कौन रूल करता है, तो वो है ताइवान। नंबर वन है ताइवान, दूसरे में यूएस है, तीसरे में चाइना है, सिंगापुर है, जापान है। मतलब ये हुआ कि इस जानकारी के अनुसार आप ये कह सकते हैं कि जो सेमीकंडक्टर जो बाजार है, इलेक्ट्रॉनिक चिप्स का जो बाजार है, उसको अभी दुनिया में कौन रूल करता है, तो वो तीन चार ऐसे देश हैं जिनका नाम है ताइवान है, यूनाइटेड स्टेट्स है, चाइना है, साउथ कोरिया है, जापान है। ये देश हैं जो अभी सेमीकंडक्टर बाजार को रूल करते हैं और इसी बाजार में एंट्री करने का मन बना चुका है भारत और अब उसकी शुरुआत हो गई है, फैसिलिटी बननी शुरू हो गई है। बहुत जल्दी हम आने वाले वक्त में खुद का बना हुआ इलेक्ट्रॉनिक चिप्स मार्केट में डालेंगे और वक्त आएगा हम इसे एक्सपोर्ट करेंगे और दुनिया के पांच बड़े देशों में शामिल हो जाएंगे। सेमीकंडक्टर को सिलिकॉन चिप भी कहा जाता है, उसके नाम से भी इसे जाना जाता है और यह किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उत्पादक का महत्वपूर्ण होता है। मैं पहले भी कह रहा था कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में सेमीकंडक्टर चिप्स जरूरी होता है, तभी वो इफिशिएंट बनता है। एलईडी बल्ब से लेकर मिसाइल और कार से लेकर मोबाइल और लैपटॉप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। यह चिप की इलेक्ट्रॉनिक आइटम की मेमोरी को ऑपरेट करने का काम करता है। मतलब आपके पास जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है उसमें जो चिप होता है, आप उदाहरण के तौर पर जो आपके हाथ में जो हैंडसेट स्मार्टफोन होता है उसमें जो चिप लगा होता है उसके बारे में ये कहा जा रहा है कि उसकी जो मेमोरी होती है उसको ये चिप जो होता है उसे ऑपरेट करने का काम करता है। मतलब दिमाग होता है, ब्रेन होता है। आपके घर में जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होते हैं उसका जो दिमाग होता है, ब्रेन होता है, वही चिप होता है। तो इतना महत्वपूर्ण चीज़ है कि भारत ने एंट्री कर ली है, अब उसके बाजार की दुनिया में बनाएगा और एक्सपोर्ट करेगा और आपकी और हमारी ज़रूरतों को पूरा करेगा।
सेमीकंडक्टर का इस्तेमाल smart watch, mobile, TV, laptop, drone, aviation sector से लेकर ऑटोमोबाइल सेक्टर में होता है। मतलब आप अपनी जिंदगी में जो भी करते हैं, 24 घंटा आपकी जिंदगी के चारों तरफ ये जो इलेक्ट्रॉनिक चिप्स है, सेमीकंडक्टर चिप्स है, उससे वो उसी की धुरी के आसपास आपकी जिंदगी चलती है। सुबह से शाम तक आप वही करते हैं, वही डिवाइस यूज करते हैं जिनमें इन सेमीकंडक्टर चिप्स की जरूरत पड़ती है। अब सवाल ये उठता है कि सेमीकंडक्टर चिप अगर इतना जरूरी है तो इसे बनाया किसे था? किसे कहा जाता है सेमीकंडक्टर का गॉडफादर, फादर ऑफ सेमीकंडक्टर, क्या नाम है? तो ये जो आप जानकारी देख रहे हैं, यहां पर ये जो तस्वीर आप देख रहे हैं, इन्हें ही कहा जाता है फादर ऑफ सेमीकंडक्टर। इनका नाम है William Bradford Shockley. He was the manager of a research group at Bell Labs that included John Bardeen and Walter Brattain. कहने का यह मतलब है यहां पर कि एक कंपनी थी बेल लैब्स, उसमें तीन साइंटिस्ट थे। उनमें एक विलियम ब्रैडफोर्ड शॉकले थे, जॉन बार्डीन और वॉल्टर ब्रैटन थे। The three scientists were jointly awarded the 1956 Nobel Prize in Physics for their researches on semiconductors and their discovery of the transistor effect. ये बहुत खास है। ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं शॉकले का, इन्हें फादर ऑफ सेमीकंडक्टर कहा जाता है और ये उन तीन साइंटिस्ट में से एक है जिन्हें 1956 का नोबेल प्राइज दिया गया था। 1956 का नोबेल प्राइज किस चीज के लिए? तो इनके रिसर्च के लिए सेमीकंडक्टर्स की दुनिया में और ट्रांजिस्टर के इफेक्ट को इन्वेंट करने के लिए, और इसीलिए इन्हें सेमीकंडक्टर का फादर कहा जाता है। अब मार्केट के एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं भारत के लिए? हमने जो तीन फैसिलिटी का फाउंडेशन डाला है, हमने जो ये तैयारी कर ली है कि हम आने वाले वक्त में हम सेमीकंडक्टर की दुनिया में ऊंचे ऊंचे झंडे गाड़ेंगे, ऊंची छलांग लगाएंगे और दुनिया भर को कड़ी टक्कर देने वाले हैं। तो इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं, तो आइए एक्सप्लेन करता हूं। ये हिंदू की रिपोर्ट है। India poised to become semiconductor manufacturing hub, providing vast employment opportunities, says expert. मतलब जो इस फील्ड के एक्सपर्ट्स हैं उनको ये लग रहा है कि अब भारत आने वाले वक्त में सेमीकंडक्टर मैन्युफैक्चरिंग हब के रूप में बनने वाला है। अभी तीन फैसिलिटी से शुरुआत हो रही है, लेकिन भारत सरकार ने जो प्लानिंग कर रखी है, दुनिया की जो जरूरत है और चाइना से कोरोना के टाइम के बाद से जो इंडस्ट्री बाहर निकलने लगी उसमें सेमीकंडक्टर भी बहुत बड़ी संख्या में सेमीकंडक्टर्स बनाने वाली कंपनियां भी हैं। तो अब भारत ने चाइना को उसकी जगह से हटाकर सेमीकंडक्टर की दुनिया में अपने आप को स्थापित करने की कोशिश कर ली है, शुरुआत कर ली है, प्लानिंग कर ली है। वही अब एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि आने वाले वक्त में हम सेमीकंडक्टर चिप्स मैन्युफैक्चरिंग हब बनने वाले हैं और उससे एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज आएंगी, लाखों नौकरियां मिलेंगी। B I T S I L C A BitSilica manager M Naga Sitaraman said that India is set to become a semiconductor manufacturing hub, providing vast employment opportunities. BitSilica is a Hyderabad-based firm engaged in the manufacturing of semiconductors and embedded industry. मतलब ये है कि ये जो आप तस्वीर देख रहे हैं ये इस फील्ड के एक्सपर्ट हैं, नागा सीतारामन, सीताराम इनका नाम है। इनका ये मानना है कि अब आने वाले वक्त में भारत मैन्युफैक्चरिंग हब बनने वाला है सेमीकंडक्टर का, यानी कि जो भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस में सेमीकंडक्टर चिप्स की जरूरत होती है, चाहे हमारे कार में लिए, हवाई जहाज में लिए, मिसाइल के लिए या मोबाइल सेट के लिए, आपके किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस के लिए जो आपके घर में है, चाहे वो लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, चाहे स्मार्ट टीवी हो, फोन हो, कुछ भी हो, तो इन सब के लिए जो चिप्स की जरूरत पड़ती है वो हम खुद बनाएंगे। और अब आने वाले वक्त में भारत बहुत बड़ी छलांग लगाएगा सेमीकंडक्टर की दुनिया में। और अभी तक के लिए इतना ही। मैं फिर आऊंगा, ऐसी ही रोचक जानकारियां आपके लिए लेकर आता रहूंगा। लेकिन आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज अभी सब्सक्राइब कर ले। तब तक के लिए धन्यवाद।